हेलो दोस्तों हमारी किचिन में आप सब का स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं लाल मिर्च का तीखा अचार जो की जटपट बनकर तैयार हो जाने वाला है इसे हमें ज्यादा देर धूप में या किसी भी प्रकार की कोई हवा दिखाने की जरूरत नहीं है तो चलिए बनाना स सबसे पहले हमको सारी मिर्चियों को अच्छे से धोकर साफ कर लेना है और एक चाकू की हल्प से हमको इसके बीज में इस तरीके का कट लगाना है फ्रेंड हमको यहाँ पर आर पार नहीं कट करना है सिरिप बीज में एक चीरा लगाना है ये देखिए कुछ इस तरीके से ज सेम इसी तरीके से हमको सारी मिर्च में नमक और हल्दी लगा देनी है और कुछ नमक और हल्दी इनके उपर से भी इस तरीके से छड़क देना है और इसके बाद में हमको यहाँ पर कुछ नीबू इस तरीके से इनके उपर भी डालना है और एक-एक मिर्च को उठा करके इनके बीज में इस तरीके से भर देना है और जब हमारा नीबू का रस इसमें इस तरीके से फिल हो जाएगा उसके बाद में हम सारी मिर्चियों को इसी तरीके से रख देते हैं और अब हम इनको उठा करके लगबग पास से छे गंटे के लिए धूप में रख देते हैं और धूप म रखने के बाद में पास्ते 6 गंटे के बाद में हमको ये देखी फ्रेंट इनका जो सारा नीबुकरा से सुख चुका है और ये जो रेडिमेंट मसाला मार्किट में आसानी से एवलेवल होता है अचार मसाला इसको हम इसके बीच में कुछ इस तरीके से फिल कर देते हैं अचा मच ओईल को हाई टेंपरेचर पर गर्म करना है और उसमें आदा चम्मच जीरा और जो मिर्च हमने मसाले से फिल कीती वो सारी मिर्चिया हमको तेज तेल जो हमने गर्म किया है उस ओईल में हमको मिर्चिया सारी डाल देनी है और यहां पर आदा चम्मच अजवाइन और एक टेंपरेचर पर हम लगातार चलाते रहेंगे और ये देखिए फ्रेंड हमारी जो मिर्च का अचार है वो बनकर तयार हो चुका है और अब हम इसको एक मैने के लिए काच की बरनी में स्टोर करके आसानी से रख सकते हैं तो फ्रेंड आपको हमारी लाल मिर्च के अचार की रे शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा बील्कुल मत भूलिएगा